हाय दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ramgarh science classes में। और इस video में आज हम लोग जानने वाले हैं कि मौसम को जो है कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, मौसम को कैसे English में जो है बोला जाता है, उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों, video शुरू करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, एक छोटा सा विनती है, यदि आपको video पसंद आए तो video को आप लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए इस video को जो है शुरू करते हैं। तो मौसम से रिलेटेड जो है हमारा सबसे पहला वर्ड है, पहला sentence है, आज मौसम सुहाना है। आज मौसम सुहाना है, it's a fine weather today. हम लोग बोलते हैं ना, आज का मौसम जो है बहुत ही सुहाना है, it's a fine weather today. इसको और एक तरीका से बोल सकते हैं, it's a pleasant weather today. चलिए अगला sentence को देखते हैं। आज ज़बरदस्त ठंड है, बोलते हैं ना, आज जो है ना कड़क की ठंड है, आज जो है बहुत ज़ोरों की ठंड है। तो इसको English में कैसे बोलेंगे? It's a bitter cold today. ठीक है, it's a bitter cold today. अगला है, बाहर ओस पड़ रही है। बोलते हैं कि बाहर ओस पड़ रही है, इसको English में क्या बोलेंगे? It's muzzling outside. Muzzling का मतलब क्या होता है? ओस पड़ना। ठीक है, अगला sentence है, बाहर कुहासा पड़ रहा है। बाहर कुहासा पड़ रहा है, इसका क्या होगा? It's a fogging outside. Fogging का मतलब क्या होता है? कुहासा पड़ना। फॉगिंग का मतलब कुहासा पड़ना। अगला है, मूसलाधार बारिश हो रही है। मूसलाधार बारिश हो रही है, इसका English क्या होगा? It's raining cats and dog. ये जो आपका फ्रेज वर्ड है, कैट्स एंड डॉग्स का मतलब होता है मूसलाधार बारिश होना। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? मूसलाधार बारिश हो रही है, it's raining cats and dogs, मूसलाधार बारिश हो रही है। आगे देखते हैं अगला sentence, बाहर बूंदा बूंदी वर्षा है। बाहर जो है बूंदा बूंदी वर्षा है, इसका क्या हो जाएगा? It's drizzling outside. Drizzling का मतलब क्या होता है? बूंदा बूंदी। बाहर बूंदा बूंदी वर्षा है, it's drizzling outside. ठीक है, अगला देखते हैं, आज झुलसाने वाली गर्मी है।
आज झुलसाने वाली गर्मी है, जैसे बोलते नहीं हैं कि आज बहुत कड़क की गर्मी है, आज बहुत जोरों की धूप लग रही है, यानी कि आज झुलसाने वाली गर्मी है, इसको कैसे बोलेंगे? It's a scorching hot today. It's a scorching hot today. Scorching का मतलब क्या होता है? झुलसा देना, ठीक। स्कॉर्चिंग का मतलब झुलसा देना, यानी कि आज झुलसाने वाली गर्मी है। It's a scorching hot today. अगला sentence है, कमरे में घुटन है। नहीं बोलते हैं जैसे कोई कमरा में घुसते हैं उसके बाद वहाँ पे सांस लेने में दिक्कत होती है, तो क्या बोलते हैं कि कमरे में घुटन है। There is suffocation in the room. Suffocation का मतलब क्या होता है? घुटन। There is suffocation in the room. अगला sentence है, आज चांदनी रात है। आज चांदनी रात है। It's a moon night today. It's a moon night today. आज चांदनी रात है। चलते हैं अगले sentence की ओर। तो अगला sentence है, आकाश में बादल है। आकाश में बादल है। आकाश में बादल है। The sky is cloudy. सब भी इसका English बोलना रहेगा। आकाश में बादल है तो इसका क्या होता है? The sky is cloudy. अगला sentence है, भारी तूफान है। बोले तो जोरों की तूफान आ रही है, भारी तूफान है। It's a heavy storm. Storm का मतलब क्या होता है? तूफान। It's a heavy storm. Storm मतलब तूफान। आगे है, आज बहुत गर्मी है। बोलते हैं ना यार आज बहुत गर्मी है। It's hot today. It's hot today. तो चलिए देखते हैं अगले sentence को, ठीक है। तो अगला sentence जो है मेरा, आज बहुत गर्मी है। आज बहुत गर्मी है। It's hot today. It's hot today. उसके बाद है, आज बिजली कड़क रही है। It's thundering today. Thundering का मतलब क्या होता है? कड़कना। बिजली कड़कना। थंडरिंग का मतलब क्या होता है? बिजली कड़कना। अगला sentence है, आज धूप निकली है। हम लोग बोलते हैं ना कि आज जो है धूप निकली है। It's so sunny today, ठीक है। It's so sunny today. आज धूप निकली है। दोस्तों video पसंद आए तो सबसे पहले आप हमारे video को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को भी दबा लें, ताकि आप जो है हमारे साथ बने रहें और जब भी हम इस तरह के video अपलोड करें तो आपको जो नोटिफिकेशन के तौर पे मिल जाए और आप video को देख पाएँ। तो चलिए मिलते हैं अगले video के साथ। Thank you.